ये आज की नहीं कल की तैयारी है, क्योंकि कल है ज्येष्ठ पूर्णिमा, जो साल में एक बार आती है और कल ये आ रही है। पूर्णिमा भी है, इसीलिए कल के दिन को छोड़ना नहीं है, इसका पूरा लाभ लेना है और तैयारी मैं करवा रही हूँ, वो भी एडवांस में। आज आपको पूर्णिमा पर हनुमान जी को प्रसन्न करने के उपाय बताऊंगी, जिससे तरक्की होगी, पैसा आएगा, बीमारी भागेगी, डर खत्म होगा। आज ही आपको पूर्णिमा से जुड़ा लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने वाला उपाय बता दूंगी, कल ज़रूर कर लीजिएगा। और कल आपको पूर्णिमा पर जपने वाला अचूक मंत्र बताऊंगी और मंत्र जपने का तरीका भी बताया जाएगा। आइए बात करते हैं आज के पहले महा उपाय की। सवाल ये है, ध्यान से सुनिए, क्या आपको अपने जीवन के कष्ट खत्म करने हैं? तो कोई भी सुपारी लीजिए जिसके ऊपर उकेरे गए भगवान गणेश हो, इन्हें अपने घर में स्थापित करना है। जी हाँ, ऐसा करने से भाग्य, शक्ति, सेहत और शांति की प्राप्ति होती है। गणेश सुपारी जीवन के सारे कष्टों का अंत करती है। आप सोच रहे होंगे कि आज के दिन मैं हनुमान जी की बात क्यों कर रही हूँ, हनुमान जी की बात तो हम मंगलवार को करते हैं। एक्चुअली कल ज्येष्ठ पूर्णिमा है और ज्येष्ठ पूर्णिमा पर हनुमान जी के उपाय ज़रूर करने चाहिए, इससे बहुत फ़ायदा होता है, लाभ मिलता है। इसीलिए आपको जो उपाय बताऊंगी हनुमान जी के, ये कल करने हैं। ज्येष्ठ का महीना बजरंग बली को बहुत प्रिय है। इसकी पूर्णिमा पर आपको छुपाई करके संकट मिटा सकते हैं, हनुमान जी को प्रसन्न कर सकते हैं। आपको कल हनुमान जी को, आपको बेसिकली सिंदूर का चोला कल ज़रूर चढ़ाना है, आज भी खरीद सकते हैं। कल आपको हनुमान चालीसा का पाठ करना है, हनुमान अष्टक या बजरंग बाण के 11, 21, 51, 108 पाठ करने हैं और पूरे होने के बाद अपनी मनोकामना पूरी करने के लिए प्रार्थना करनी है। हनुमान जी को ध्वज यानी कि झंडा भी बहुत पसंद है, इसीलिए आपको कल आप एक काम कीजिएगा, बल्कि एक केसरिया या लाल वस्त्र में श्री राम लिखकर संभव हो तो कम से कम 9 गांठ वाले बांस में झंडा लगाकर हनुमान मंदिर पर लगवा दीजिएगा। हनुमान जी को खीर भी बहुत पसंद है और कल आपको पूर्णिमा के मौके पर मंदिर में मेवे वाली खीर बनाकर भोग लगाना है और ज़रूरतमंदों को बांट देनी है। कई बार क्या होता है कि आपके काम में बहुत बाधा आती है, इसके लिए भी आपको कल कुछ उपाय करने हैं। कल पूर्णिमा पर आपको 32 वट वृक्ष के पत्ते लेकर उन पर केसर या सिंदूर से श्री राम लिखकर माला बनाकर हनुमान जी को पहनानी है। अब कल का एक और उपाय सुन लीजिए। लंबे समय से कोई काम अगर लटका हुआ है तो 5 मीठे पान के बीड़े अर्पित करें, आपका काम बनेगा। अगर आपको डर लगता है तो हनुमान जी की हमेशा मदद लीजिए। इसीलिए अगर बुरे सपने आ रहे हैं, डर लग रहा है, 108 लौंग की माला बनाकर हनुमान जी को अर्पित करें, आपको बुरे सपने आने बंद हो जाएंगे।
मैं आपसे मंत्रों की बात करना चाहती हूँ। जी हाँ, एक मंत्र है जिसे कल जपना होगा, ज़रूर करना है क्योंकि यह हनुमान जी का मंत्र है। ये मंत्र क्या है और इसका जाप कैसे करना है और इसका जाप कल पूर्णिमा पर करने से आपको क्या लाभ होगा, ये सब मैं बताने जा रही हूँ, ध्यान से सुनिए। सबसे पहले तो मंत्र नोट कीजिए। बहुत आसान मंत्र है, फिर भी बेहद आराम से बोलूंगी। आसन बांधूं वासन बांधूं, बांधूं अपनी काया, चारे खूंट धरती के बांधूं, हनुमत तोर दुहाई। साधारण शब्दों का ये छोटा सा मंत्र अद्भुत प्रभाव वाला है, दिव्य मंत्र है। इसके जाप से गंभीर से गंभीर, मतलब बैड से बैड सिचुएशन से रक्षा होती है। ये मंत्र सिर्फ दस हजार बार जाप करने से सिद्ध हो जाता है। एक मंगल से शुरू करके अगले मंगल तक जाप पूर्ण करें और जाप के बाद एक सौ आठ आहुति घी और गुग्गल और चंदन के बुरादे की आम की लकड़ी या गोबर के उपलों पर दें। इस हवन की भस्म को भी संभाल कर रखें। बच्चों को नज़र लगने, डर लगने पर, चौंकने पर, पेट में दर्द या बहुत ज़्यादा रोने पर, बच्चे या बड़ों को किसी भी तरीके के डर या दर्द का या फिर नेगेटिव एनर्जी के लक्षण दिखने पर भस्म का इक्कीस बार अभिमंत्रित तिलक कर दें। इक्कीस बार मंत्र का जाप कर कर तिलक कर दें। लेकिन प्लीज़ डॉक्टर का इलाज कराते रहें, साथ में ये उपाय आप कर लीजिएगा। अब इस मंत्र के कुछ और फायदे भी जान लीजिए जो आपको कल पूर्णिमा के दिन मिलेंगे। घर दुकान की तरक्की के लिए आपको हनुमान जी के मंदिर के पास बरगद या पीपल के पेड़ की छोटी छोटी चार टहनियाँ ले आनी है। इसे मंदिर में हनुमान जी के सामने रखकर जो मंत्र मैंने बताया था ना, उसकी एक माला का एक सौ आठ बार जाप करें। टहनियाँ घर ले आएं। अगले दिन फिर इन टहनियों को लेकर उसी मंदिर में जाएं। एक सौ आठ बार मंत्र का जाप करें, फिर वापस घर ले आएं। ऐसा सिक्सटीन डेज तक करें। सत्तारवें दिन उन टहनियों को अपने घर या दुकान या ऑफिस के चारों दिशाओं में लगा दें, गाड़ दें या फिर टेप से भी लगा सकते हैं। एक बार में सिर्फ चार ही टहनियाँ भी मंत्रित करें। ये उपाय खुद करना है, किसी और से नहीं करवाना है। अब अगर खुद को किसी भी दुश्मन से आपको बचाना है, कोई दुश्मन तंग कर रहा है, तो जानिए क्या करना है। हनुमान जी को लाल धागे में बनी लाल फूलों की माला चढ़ाएं। फिर वही मंदिर में बैठकर जो मंत्र मैंने आपको बताया है उसकी बत्तीस माला का जाप करें। इस माला को फूलों से सावधानी से निकालकर मंदिर में दहलीज पर रख दें और लाल धागा घर से घर में ले आएं। रात में दस बजे के बाद धागे में सात बारी आप मंत्र बोलकर सात गांठें लगाएं। इस माला को हाथ अथवा गले में धारण करें। आपका बचाव होता रहेगा, कोई दुश्मन आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। हर घाटे को मुनाफे में बदलना चाहते हैं और नौकरी में प्रमोशन चाहते हैं तो आपको क्या करना है वो जानिए। एक नींबू, पांच साबुत सुपारियां, एक हल्दी की गांठ, काजल की डलियां, सोलह साबुत काली मिर्च, पांच लौंग और रुमाल में आकर लाल कपड़ा घर या मंदिर में लाकर अकेले बैठ जाएं। मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करें। सामग्री को लाल कपड़े में बांध लें। इस पोटली को घर या दुकान के मेन दरवाजे पर लगा दें। आपकी आमदनी में वृद्धि होगी और आपको फायदा होगा।
अब आज का दूसरा महा उपाय क्या है, चलिए आपको बताते हैं। सवाल यह है कि क्या कर्ज बहुत बढ़ गया है, उससे मुक्ति नहीं मिल रही है। मंगलवार को आटे की 21 पूड़ियाँ बनाएं, हर पूड़ी पर थोड़ा सा गुड़ रखें, फिर मंदिर जाकर इन्हें हनुमान जी को ऑफर करें। इनमें से दो पूड़ियाँ घर लाकर सब फैमिली मेंबर्स में प्रसाद के रूप में बांटें, बाकी पूड़ियाँ किसी गरीब को दान कर दें। ऐसा पांच मंगलवार करें, देखिए कितना लाभ होगा। अब आप फिर सोच में पड़ गए होंगे कि अरे पूर्णिमा की बात हो रही है, बीच में शादी कहाँ से आ गई। आप तो जानती हैं मैं कोई भी बात बेवजह नहीं करती। असर में एक्चुअली में पूर्णिमा के दिन कुछ उपाय कर कर आपकी शादी हो सकती है। हर कुंवारे और कुंवारी को कल कुछ अचूक उपाय करने हैं। वो कौन से उपाय हैं जानिए। जो भी कल ज़रूरतमंद दिखे उसे कल पीले फल जैसे आम, केला आदि का दान करें। कल आपको नया पीला रुमाल अपने साथ में रखना है, जिसे भी शादी करनी है उसे रखना है। कल भगवान विष्णु के मंदिर में जाकर बेसन के लड्डू चढ़ाएं। लड्डू के साथ सहरे की कलगी भी चढ़ाएं। ये जल्दी शादी का अचूक उपाय है। मैं जो उपाय बता रही हूँ वो लड़के और लड़की दोनों के लिए हैं और उन्हें ही करने हैं जिनकी शादी होनी है उन्हें। कल आप केले के पेड़ की पूजा ज़रूर कीजिए। कल आपको भोजन में केसर डालकर किसी भी फॉर्म में चीज़ को, जैसे केसर वाला दूध पी सकते हैं, इस तरह से करें और केसर का तिलक भी ज़रूर लगाना है। कल ज़रूरतमंदों को पीले कपड़ों का दान भी करना है और जो आप कर सकते हैं वही कीजिएगा। महंगा ना सही, पहनने लायक तो अच्छा कपड़ा ज़रूर होना चाहिए। कल गुरु बृहस्पति के मंदिर में जाएं, उन्हें पीली मिठाई, फल, फूल, कपड़े अर्पण करें। कल एक किलो चने की दाल के साथ कोई भी छोटी सी छोटी ज्वेलरी दान करें। अगर कर सकते हैं तो दान कीजिए, नहीं तो रहने दीजिएगा। सिर्फ चने की दाल दान कर दीजिएगा। लड़के की शादी नहीं हो रही है तो ज़रूरतमंद को, और अगर लड़की की शादी नहीं हो रही है तो किसी ज़रूरतमंद लड़की को दान करें। पूर्णिमा पर लक्ष्मी जी का बहुत महत्व है। आप धनवान बन सकते हैं। आपको कल लक्ष्मी जी को प्रसन्न करना होगा। जी हाँ, कल माँ को प्रसन्न करने के लिए आपको क्या उपाय करने हैं, आइए आपको बताती हूँ। मोती शंख पर केसर से स्वास्तिक बनाएं। 108 अक्षत लेकर एक एक अक्षत महालक्ष्मी मंत्र बोलकर चढ़ाएं और फिर अक्षत को लाल कपड़े में बांधकर अपनी तिजोरी या कैश बॉक्स में रखें। मंत्र है ओम श्रीम ओम, ओम ह्रीम ओम महालक्ष्मी नमः। चावल चंद्रमा का प्रतीक है और शंख लक्ष्मी स्वरूप है। ये उपाय आप कल रात 9 बजे से लेकर आधी रात 12:30 बजे तक कर सकते हैं। घर में लक्ष्मी के स्थायी निवास के लिए पूर्णिमा की शाम से लेकर सुबह तक अखंड दीप जलाएं। चंद्रलोक में माँ लक्ष्मी दीप रूप में विराजमान है। अखंड दीप की रोशनी से माँ लक्ष्मी खींची चली आएंगी। लक्ष्मी का एक और उपाय जानिए। आपको कल क्या करना है। छोटे नारियल की पूजा करके उसे पूजा स्थान पर स्थापित करें। अष्टलक्ष्मी पर 8 कमल चढ़ाकर महालक्ष्मी अष्टकम पढ़ने से भी माँ लक्ष्मी गरीबों के जीवन में खुशियां लेकर आती हैं, गरीबी का नाश करती हैं। ये कल होना है, ठीक है। कल पूर्णिमा पर दक्षिणावर्ती शंख से माँ लक्ष्मी का अभिषेक करें और धूप दीप फूल से पूजा करें। दक्षिणावर्ती शंख भी पूर्णिमा के दिन ही प्रकट हुआ है। श्री सूक्त का पाठ करने से भी कल आपको धन की प्राप्ति होती है। पूर्णिमा को लक्ष्मी सहस्त्र नाम, लक्ष्मी अष्टोत्र नामावली, सिद्ध लक्ष्मी कवच, श्री सूक्त, लक्ष्मी सूक्त, महालक्ष्मी कवच, कनक धारा के पाठ से भी आपको माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होगी। कल पूर्णिमा को आंवला की पूजा से भी माँ लक्ष्मी घर में प्रवेश करती हैं। चांदनी रात में रखे आंवले में शक्ति भी आ जाती है। जी हाँ, कल माँ लक्ष्मी को खीर, छुआरे की खीर, मेवे की खीर का भोग लगाएं। कोई भी एक खीर बना ले, लेकिन ये गाय के दूध में बनी होनी चाहिए क्योंकि उसमें भी माँ लक्ष्मी का वास है, इसीलिए इन्हें खीर बहुत प्रिय है। अब हम जानते हैं क्या है आज का तीसरा महा उपाय। क्या प्यार में सफलता नहीं मिल रही? किसी शुभ दिन सुबह नहाकर सफ़ेद रंग के कपड़े पहने, फिर मंदिर जाकर अपने ईश देव को एक लाल गुलाब और जैस्मीन का इत्र ऑफर करें। फिर उनसे प्रार्थना करें, इत्र घर ले आएं। फिर 11 दिन इस इत्र को रोज सुबह थोड़ा सा लगाएं। जल्दी ही प्यार में सफलता मिलेगी, इसकी संभावनाएं बढ़ेंगी। आज मैंने आपको हनुमान जी का एक मंत्र बताया। वैसे भी मैं आपको मंत्रों के बारे में बताती ही रहती हूँ, लेकिन मेरे कई दर्शकों ने पूछा कि मंत्रों का जाप करते समय क्या-क्या ध्यान रखना चाहिए और जाप कैसे करना चाहिए। आइए आपके सवाल का जवाब दे देती हूँ। मंत्र का जाप करने में माला का बहुत महत्व होता है। किस मनोकामना के लिए कौन सी माला का प्रयोग करना है ये जानना बहुत ज़रूरी होता है। साथ ही मंत्र जाप को लेकर कुछ नियम बनाए गए हैं जिनका पालन करने पर ही आपको मनचाहे फल की प्राप्ति होती है। जिस माला से आपका मंत्र का जाप आप कर रहे हैं उस जाप संख्या पूरी होने से पहले धारण नहीं करें। मंत्र का जितनी जाप की संख्या का प्रण लिया है उसे ज़रूर पूरा करें, उसे पहले माला को धारण ना करें। माला को बहुत पवित्र माना जाता है, इसीलिए माला को पूजन स्थान में किसी साफ कपड़े में लपेट के रखें। मंत्र जाप से पहले रोज माला को धूप दीप और मिठाई अर्पित करें। कामनाओं की पूर्ति के लिए 108 मणियों की माला का प्रयोग करने का विधान है। इसके अलावा साधना के लिए 27 मणियां और कार्य सिद्धि के लिए 54 मणियों की माला का प्रयोग किया जाना चाहिए। अगर आप मनोकामना पूरी करना चाहते हैं तो ये मन की शांति के लिए जाप कर रहे हैं तो अंगूठे के आगे के भाग की से माला को चलाएं। आकर्षण या सौंदर्य पाने के लिए जाप कर रहे हैं तो अंगूठे और अनामिका उंगली से माला का जाप करें। ये लड्डू आपके कई बिगड़े काम बना सकता है। पवन पुत्र हनुमान को चढ़ाया जाता है लड्डू, गणपति जी को भी अर्पित किया जाता है लड्डू। इसीलिए आपको लड्डू से जुड़ी जानकारी दे रही हूँ। अगर बेटी की शादी नहीं हो रही है, अगर नौकरी नहीं चल रही है, अगर कारोबार नहीं चल रहा है, अगर संतान नहीं हो रही है या फिर बच्चा बहुत बीमार रहता है तो लड्डू के खास उपाय कीजिए और ज़िंदगी में फ़र्क देखिए। अगर आपकी बेटी की शादी में डिले हो रहा है तो लड़की की शादी के लिए अच्छा ग्रूम ढूंढ रहे हैं, अच्छा लड़का ढूंढ रहे हैं, मिल नहीं रहा है, किसी भी थर्सडे के दिन सुबह नहाकर बेसन के लड्डू खुद बनाएं। इनकी गिनती 109 होनी चाहिए, चाहे इतने इतने बनाएं। फिर पीले रंग की टोकरी में पीले रंग का कपड़ा बिछाकर इन लड्डुओं को उसमें रख दें और अपनी श्रद्धा अनुसार कुछ दक्षिणा रख दें। पास के किसी शिव मंदिर में जाकर शादी के लिए प्रार्थना कर कर घर आ जाएं। बेरोजगार को रोजगार पाने के लिए हर मंगलवार मूंगा के लड्डू जो हैं वो चढ़ाने चाहिए। इस दिन व्रत भी रखिए, जल्दी ही आपकी जॉब लग जाएगी या कोई प्रोफेशन सेट हो जाएगा। अगर बिजनेस में बाधाएं चल रही हैं तो आपको अपने ऑफिस में पीले रंग की चीज़ों का इस्तेमाल करना चाहिए और पूजा घर में हल्दी की माला लटकानी चाहिए। भगवान लक्ष्मी नारायण के मंदिर में लड्डू का भोग लगाना चाहिए। भगवान गणेश की छोटी मूर्ति लाएं, उसे मंदिर में स्थापित कर रोज़ एक लड्डू चढ़ाकर उस प्रसाद के दाने चिड़ियों को डालें। संतान प्राप्ति का कारगर उपाय है। अब आज का चौथा महा उपाय क्या है ये बताने का वक्त आ गया है। क्या दुकान या बिजनेस में सफलता नहीं मिल रही है? किसी भी शुभ दिन घर में हवन कराएं, फिर हवन की राख ठंडी होने पर थोड़ी सी राख सफ़ेद रंग के कपड़े में बांधें। इस सफ़ेद कपड़े को अपने घर या ऑफिस में कहीं भी ऐसी जगह रखें जहां कोई देख ना सके। बिजनेस में धन लाभ होने लगेगा। मेरे कई दर्शक जो हैं ओवर ईटिंग की हैबिट से परेशान हैं और मोटापे का शिकार हो जाते हैं। ऐसा हो जाता है कि उनका वेट ही नहीं घटता। आज मैं उनसे बात करना चाहती हूँ। ओवर ईटिंग यानी कि आप सीधे सीधे मोटापे का शिकार हो रहे हैं। इससे तनाव बढ़ता है। ओवर ईटिंग डायबिटीज़ के खतरे को बढ़ा देती है। ज़्यादा खाने से, भार बढ़ने से मांसपेशियों और हड्डियों पर दबाव पड़ता है, जोड़ों में दर्द होता है। ओवर ईटिंग से hypertension, heart problem, high cholesterol, arthritis की प्रॉब्लम का शिकार होना पड़ता है। ऐसी बीमारियों का खतरा बना रहता है। ओवर ईटिंग से आप कैसे बचें, इसके भी तरीके जल्दी से बता देती हूँ। चबा चबा कर खाना खाइए, इसके आपका पेट जो है ये जल्दी भर जाएगा। ओवर ईटिंग को ख़त्म करने के लिए आपको क्रैश डाइट पर नहीं जाना है। क्रैश डाइट पर जाने के बाद लोग और ज़्यादा खाना खाना शुरू कर देते हैं। अपनी डाइट में लिक्विड ज़रूर लें, ये आपका पेट भर देंगे, जिससे आपकी भूख प्राकृतिक रूप से दब जाएगी। खाना खाने के 30 मिनट पहले पानी या जूस पिएं। आपके दिमाग को कहीं ना कहीं ये लगने लगेगा खाने के बारे में कि आपका पेट भरा हुआ है। आइए बात करते हैं आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप का। पूर्णिमा के दिन आप एक खास काम करिए, थोड़ा सा कच्चा दूध चांदी की कटोरी में डालकर रख दीजिए। फिर चंद्रमा की रोशनी में 40 मिनट बाद बैठकर उसी दूध से चेहरे की मसाज कीजिए और चंद्रमा की तरफ त्राटक करिए, आंख बिना झपकाए देखिए। ऐसे करने पर भी कई शास्त्रों में लिखा गया है कि अप्सराएं इस तरीके से चंद्रमा की रोशनी में अपनी ब्यूटी को निखारा करती थी। आप भी कीजिए, चंद्रमा की रोशनी से चेहरे पर अटर्नल ग्लो आता है।
एंटरटेनमेंट की बात बाद में, ज़रा अपने कल को बेहतर बनाइए। एक छोटी सी चीज़ कर कर अगर कल का दिन अच्छा और लकी हो सकता है तो फिर क्यों ना करें। सबसे पहले मेष राशि की बात। मेष राशि के लोग, कल के दिन आप सुबह दुर्गा पूजा ज़रूर करें। लक साथ दे रहा है आपका 75 परसेंट। वृश्चिक राशि के लोग, मंदिर में धूप अगरबत्ती जलाएं। भाग्य साथ दे रहा है आपका 72 परसेंट। मिथुन राशि वाले लोग, बूंदी का प्रसाद कल के दिन बच्चों को बांटें। किस्मत साथ दे रही है आपका 67 परसेंट। कर्क राशि वाले लोग, बड़ों का सम्मान करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 66 परसेंट। सिंह राशि वाले लोग, ज़रूरतमंद लोगों को खाना खिलाइए। किस्मत साथ दे रही है आपका 69 परसेंट। कन्या राशि वाले लोग, माथे पर रौली का तिलक लगाएं। लक साथ दे रहा है आपका 68 परसेंट। तुला राशि वाले लोग, हनुमान जी का नाम लीजिए, सब काम बनेंगे। किस्मत साथ दे रही है आपका 78 परसेंट। वृश्चिक राशि वाले लोग, सुबह बिना दूध की चाय पीजिए। लक साथ दे रहा है आपका 60 परसेंट। धनु राशि वाले लोग, घर का पूर्वी भाग साफ सुथरा रखें। किस्मत साथ दे रही है आपका 58 परसेंट। मकर राशि वाले लोग, गायत्री मंत्र का जाप कीजिए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 70 परसेंट। कुंभ राशि वाले लोग, गाय को रोटी खिलाइए। लक साथ दे रहा है आपका 64 परसेंट। मीन राशि वाले लोग, घर में मोगरा की अगरबत्ती जलाइए। किस्मत साथ दे रही है आपका 67 परसेंट। फेसबुक पर विकास आलोक ने अपनी प्रॉब्लम हमसे शेयर की है। काफ़ी समय से इनको जॉब नहीं मिल पा रही, जिस वजह से टेंशन में रेमेडी जानना चाहते हैं। विकास, आप सीधे हाथ में एक कॉपर का कड़ा पहन लीजिए जिसमें जोड़ नहीं होना चाहिए, कि जुड़ा हुआ होना चाहिए, बिना जॉइंट के होना चाहिए। कास्टिंग से कड़े इजीली बन जाते हैं। इसके साथ साथ आप एक काम कीजिए, अपने लेफ्ट कान के पीछे केसर का तिलक लगाना शुरू कीजिए। मंदिर जाइए नंगे पैर, ईश्वर ने चाहा आपकी जॉब जल्दी लगेगी। चलिए बात करते हैं आज के पांचवें महा उपाय की। क्या गर्मी की वजह से आपके बाल रूखे और बेजान हो गए हैं? एक चम्मच चाय की पत्ती एक कप पानी में उबाल लें, इसे छान लें, ठंडा होने दें। इस पानी में आधे नींबू का रस मिलाएं। अब इसे बालों पर लगाएं। आधे घंटे बाद सिर धो लें। ऐसा हफ्ते में दो बार करें, बालों में चमक आ जाएगी और ड्राइनेस दूर होगी। भाई सुंदर बीवी किसे नहीं चाहिए होती, आपको भी चाहिए होगी। सुंदर बीवी पाने के लिए क्या खास करना है ये मैं कल के शो में बताऊंगी। आप मुझे इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.